यह कहानी हर किसी को जरूर सुननी चाहिए एक बार आफिस से घर लोटने पर पती ने देखा कि घर बुरी तरह बिखरा हुआ है बच्चे बाहर अपने नाइट सूट में खेल रहे हैं उनके खिलोने फैले हुए हैं डाइनिंग टेबल पर खाना खुला पड़ा है कपड़े सोफे और कुर्सियों पर लटके हुए हैं गीले तौलिये बिस्तर पर पड़े हैं रसोई में जूठे बरतन बिखरे हुए हैं ये देखकर पती घबरा गया उसे लगा कही पत्नी बहुत बीमार तो नहीं है जब वह कमरे में पहुँचा तो देखा कि पत्नी आराम से कुर्सी पर बैठ कर मोबाइल देख रही थी जैसे ही पती पर निगाह पड़ी तो वह मुस्कुरा कर बोली कहो कैसा रहा दिन है रानी से पती ने पूछा क्या हुआ? ये क्या हाल बना रखा है घर का? पत्नी बोली तुम आफिस से लोटने के बाद रोज पूछते हो ना कि तुम आखिर रोज घर में करती क्या हो तो आज मैंने कुछ नहीं किया पती आगे कुछ भी नहीं बोल पाता दोस्तो पत्नी को रानी बनाने के लिए धेर सारे पैसों की नहीं बस थोड़ी सी परवाह मान सम्मान और प्यार की जरूरत होती है कुछ लोग कहते हैं कि आउरत का कोई घर नहीं होता है लेकिन सच तो यह है कि आउरत के बिना कोई घर नहीं होता है बात से सहमत हो तो कमेंट जरूर करें